मैं मैना, सहायक आचार्य Sanskrit, श्री कल्याण राजकीय कन्या महाविद्यालय सीकर से। आज हम महाकवि कालिदास द्वारा विरचित Abhigyan Shakuntalam नाटक के बारे में चर्चा करेंगे। महाकवि कालिदास विरचित तीन नाटक प्रसिद्ध हैं, मालविकाग्निमित्र, विक्रमोर्वशीय तथा Abhigyan Shakuntalam. Abhigyan Shakuntalam कालिदास द्वारा विरचित सर्वाधिक प्रसिद्ध नाटक है। भारतीय परंपरा इस नाटक को Sanskrit साहित्य का सर्वश्रेष्ठ नाटक मानती है। काव्येषु नाटकम रम्यम तत्र रम्या शकुंतला। कालिदास की नाट्य कला का उत्कृष्टतम रूप इसमें प्राप्त होता है। इसमें सात अंक हैं। कालिदास द्वारा विरचित Abhigyan Shakuntalam नाटक की कथा वस्तु का मूल स्रोत महाभारत के आदि पर्व का शकुंतलोपाख्यान है। इस कालिदास द्वारा विरचित नाटक के कथानक में, मूल कथानक में कई परिवर्तन किए गए हैं। इस नाटक में कालिदास ने जो इसका नामकरण किया है वह है शकुंतलम में दुर्वासा के शाप से विस्मृत शकुंतला का स्मरण नायक दुष्यंत को मुद्रिका रूप अभिज्ञान से होता है। अतः इस नाटक का नामकरण Abhigyan Shakuntalam किया गया है। अभिज्ञायते अनेन इति अभिज्ञानम। अभि उपसर्ग पूर्वक ज्ञा धातु से करण में करणाधिकरणयोश्च सूत्र से लुट प्रत्यय करने पर अभि ज्ञा धन लुट रूप बना। लुट में यु शेष रहता है, जिसको युवोर नाको सूत्र से अन्न आदेश हो जाता है, तब अभिज्ञानम रूप बनता है। इस प्रकार Abhigyan Shakuntalam बन जाता है। Abhigyan Shakuntalam नाटक में आचार्य धनंजय ने जो नाट्य शास्त्रियों के अनुसार आवश्यक तत्व वस्तु, नेता एवं रस को माना है, इसलिए न किसी भी नाटक की सफलता या असफलता उसके कथानक के साथ साथ उसके पात्रों के चरित्र चित्रण पर भी निर्भर करती है। इस नाटक का कथानक कवि कल्पना से अत्यंत आकर्षक बन गया है। उसके पात्र भी कालिदास की प्रतिभा एवं कल्पना शक्ति से सजीव एवं आकर्षक बन गए हैं। कालिदास चरित्र चित्रण कला में अपना वैशिष्ट्य रखते हैं। उन्होंने अपने पात्रों को निजी विशेषताएँ एवं व्यक्तित्व प्रदान किया है। कालिदास के पात्र किसी दिव्य लोक के प्राणी न होकर इसी लोक के जीव हैं तथा अन्य संसारी मानवों की भांति उनमें भी मानवीय गुण तथा अवगुण विद्यमान हैं। उन्होंने पात्रों के चरित्र का स्वाभाविक विकास दिखाया है। शकुंतला में हमें प्राय सभी वर्गों के पात्र मिलते हैं, जिनका अत्यंत मनोवैज्ञानिक एवं सटीक वर्णन कालिदास की विशेषता है। इस प्रकार Abhigyan Shakuntalam एक विशद नाटक है, अतः उसके पात्रों की संख्या भी अधिक है, परंतु जो पात्र मुख्य कथा से सर्वदा संबंध रखने वाले हैं, उनमें प्रमुख पात्र भी हैं। धन्यवाद।